Samsung M twenty one mobile network speed setting. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि आप जो है अपने डिवाइस में नेटवर्क स्पीड सेटिंग कैसे सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं, अभी फ़िलहाल जो मेरा नेटवर्क स्पीड है वो यहाँ पर शो हो रहा है, वो चल रहा है दोस्तों करीब 281 के बी एस में, ठीक है। वो चल रहा है दोस्तों 281 के बी एस के आसपास में ही चल रहा है। तो इस तरीके से आप भी दोस्तों नेटवर्क स्पीड सेटिंग सेट कर सकते हैं। तो उसके लिए दोस्तों आपको क्या करना होगा, कैसे आपको ये सेटिंग सेट करना होगा, ये मैं आपको इस वीडियो पे बताने वाला हूँ। वीडियो को अंत तक देखें, जो भी सेटिंग बताऊंगा उसको फॉलो करें, आपका भी नेटवर्क स्पीड सेटिंग ऊपर में शो हो जाएगा। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको यहाँ पे क्या करना होगा, आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना है जो कि दोस्तों इंटरनेट स्पीड मीटर लाइट यहाँ पे आपको मिलेगा, ठीक है। तो वो दोस्तों आपको प्ले स्टोर में काफ़ी आसानी से मिल जाएगा। प्ले स्टोर में जाइए, टाइप कीजिए इंटरनेट स्पीड मीटर लाइट। तो इस तरीके से आपको टाइप कर देना है, ठीक है। तो जब आपके सामने में वो ऐप आ जाएगा तो आप उसको डाउनलोड कर ले। डाउनलोड करने के बाद ओपन कर लीजिए। सारे परमिशंस को अलाउ करते हुए थ्री डॉट्स पर क्लिक करें, ठीक है। और प्रेफरेंसेस पर जाके हाइड लॉक स्क्रीन नोटिफिकेशन को ऑन कर दे। एंड आपको यहाँ पे मिलेगा एडवांस सेटिंग, और जाके दोस्तों आपको वाइट लिस्ट कर देना है इस ऐप को। मैंने ऑलरेडी वाइट लिस्ट पे इस ऐप को ऐड कर दिया है, तो आप भी यहाँ पे जाके वाइट लिस्ट पर इस ऐप को ऐड कर दें। उसके बाद दोस्तों आपके ऊपर में, ठीक है, स्टेटस बार में शो होगा इंटरनेट स्पीड। तो इस तरीके से आप भी इस सेटिंग को सेट कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.